अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my YouTube channel all about civil engineer. Guys आज एक और बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं, Marshall stability and flow of asphalt mix. इसका जो एस टी एम कोड है वो है D six nine two six और दूसरा है D six nine two seven, दो एस टी एम है। इसका भी मैं आपको बताता हूँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो चलिए जी वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले जो हमारा D six nine two six है, ये है standard practice for preparation of asphalt mixture specimen using Marshall apparatus. This practice is asphalt mixture with aggregate up to 25.4 mm maximum size. मतलब ये स्टैंडर्ड जो है, ये हम AsphaltMix का जो सैंपल है उसको उसकी प्रिपरेशन में मार्शल से पहले हम केक बनाते हैं तो उसके सैंपल की प्रिपरेशन जो है वो हम इस एस टी एम से फॉलो करके करते हैं। और इसमें जो मैक्सिमम साइज़ हमारा यूज़ होता है वो है 25.4 mm। और जो सिक्स नाइन टू सेवन है ये standard test method for Marshall stability and flow of asphalt mixture, यानी कि हम इससे हम Marshall Stability और असफाल्ट जो है उस फ्लो जो है उसके उसके बारे में मालूम करते हैं। तो सबसे पहले हम अपरेटर्स के बारे में जान लेते हैं। स्पेसिमेन मोल्ड असेंबली, इसकी इस तरीके से असेंबली होती है जिसमें हैमर भी लगा होता है, नीचे मोल्ड होता है, होल्डर होता है इसका। मोल्ड सिलेंडर, ये जो है मोल्ड सिलेंडर, इसका डाया जो है one zero one point three to one zero one point seven M M, height जो है इसकी eighty six point nine to eighty seven point nine. ये एस टी एम में सारी इसकी जो है डायमेंशन है दी हुई है कि इसकी प्लेट की क्या डायमेंशंस है, कॉलर की क्या डायमेंशंस है और सिलेंडर की क्या डायमेंशन है मोल्ड की। तो ये सारी डायमेंशंस इसमें दी हुई है, आप ये चेक भी कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास है कंपेक्शन हैमर, इसका वेट है टेन पाउंड। ये हैमर होता है, ये असेंबली में इस तरीके से लगा हुआ होता है और इसका फॉल जो है वो four fifty seven point two plus minus one point five M M, मतलब इतना फॉल, इतनी फॉल, इतना इसका फ्री फॉल है। उसके बाद हमारे पास कंप्रेशन लोडिंग मशीन, जिसका रेट है fifty plus minus five M M per minute. ये मशीन जो है हम यूज़ करते हैं, जो सी बी आर और मार्शल दोनों में ही यूज़ की जाती है। उसके बाद जो है ब्रेकिंग हेड, जिसका डाया है one zero one point five to one zero one point seven. ये जो आप देख रहे हैं इस तरीके से ये जो लगा हुआ है मशीन के नीचे, ये हमारा कहलाता है ब्रेकिंग ब्रेकिंग हेड। इसके अंदर हम स्पेसिमेन को डाल के जो है उसकी स्टेबिलिटी मालूम करते हैं।
अब हम प्रोसीजर के बारे में मालूम कर लेते हैं। A minimum of three specimen shall be tested. कम से कम जो है हमने तीन सैंपल बनाने इसके इसके तीन सैंपलों का एवरेज लेना है हमने। और अगर हमें लॉस ऑफ स्टेबिलिटी भी चाहिए होगी तो हमें छः सैंपल बनाने होंगे। असफाल्ट मिक्सचर वेट एग्रीगेट वही मैक्सिमम साइज़ जो है 25.4 mm होता है स्टैंडर्ड मार्शल के लिए। अगर इससे बड़ा साइज़ होगा आपका तो आप मॉडिफाइड मार्शल जो है वो टेस्ट करेंगे, उसका जो है मोल्ड का डाया बढ़ जाता है, मोल्ड का साइज़, हैमर वगैरह उसका साइज़ बढ़ जाता है। Compacted temperature of asphalt mixture between 120 degree to 130 degree centigrade 37, 120 से 137 तक आपका टेम्परेचर होना चाहिए जब आप इसको टेस्ट करने लगे, मतलब जब कंपैक्ट करने लगे। Asphalt mix fill in the mould specimen height 63.5 plus minus 2.5 mm। Asphalt को जो है आप मोल्ड के अंदर फिल करेंगे और उसकी हाइट जो है आपकी 63.5 और प्लस माइनस 2.5 तक होगी, तो समझ लें कि आपका जो है इसमें कोई करेक्शन फैक्टर नहीं लगेगा। अगर हाइट कम ज़्यादा होगी तो उस पर करेक्शन फैक्टर लगेगा आपका, वो भी मैं आपको आगे बताता हूँ। उसके बाद है apply the 75 number of blows each face. आपने जो है मोल्ड को मोल्ड जब इसमें मटेरियल फिल कर लेंगे तो उसके ऊपर 75 ब्लोज लगाने एक साइड पर। जब एक साइड पर 75 ब्लोज लगेंगे फिर आपको मोल्ड को निकालना है और उसको घुमा के दोबारा लगा के दूसरी साइड पर 75 ब्लोज लगाने हैं। उसके बाद है remove the collar and plate, allow to specimen cool room temperature overnight. फिर आपने मोल्ड को निकाल लेना है और उसको जो है रूम टेम्परेचर पर रख देना है पूरी रात के लिए। Testing shall be completed 24 hours after compaction. फिर जब आप इसकी स्टेबिलिटी चेक करने लगे तो वो जो है कम से कम आपके 24 घंटे कंपैक्शन के बाद जो है जब कंप्लीट हो जाए उसके बाद आपने फिर आगे करना है। उसके बाद immersion the specimen in water bath thirty to forty minute, maintain the bath temperature sixty plus minus one degree centigrade. फिर आपने वाटर बाथ में जो है इसको स्पेसिमेन को रखना है 30 से 40 मिनट के दरमियान, और वो वाटर का जो टेम्परेचर होना चाहिए वो 60 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए। Remove a specimen from the water, remove excess water with the towel. जब आप इसको पानी से निकालेंगे 30 मिनट्स के बाद तो इसका एक्सेस जो वाटर होगा उसको आप टॉवल से रिमूव करेंगे। और जो specimen place in the lower segment of the breaking head and place the upper segment. फिर आपने जो है स्पेसिमेन स्पेसिमेन को ब्रेकिंग हेड के अंदर रखना है इस तरीके से।
उसके बाद जो है place the complete assembly in piston in the loading machine. फिर आपने इसको ब्रेकिंग हेड को उठा के मशीन के अंदर रख देना है, फिर टेस्ट स्टार्ट करना है। Note the reading instant when load decrease. आपकी एक रीडिंग होगी स्टेबिलिटी की, एक रीडिंग यहाँ पे चल रही होगी फ्लो की। जैसे आपकी स्टेबिलिटी की रीडिंग रुकेगी यानी कि लोड डिक्रीज होगा तो आपने दोनों रीडिंगों को नोट कर लेना है। अब हम इसकी कैलकुलेशन की बात कर लेते हैं। Corrected stability load multiply by correlation ratio, ये इसका फार्मूला है। डायल रीडिंग जो आपकी किलो न्यूटन में आ जाएगी, जो भी आपकी आएगी 12.2, 11.8, 12.3 हमारी किलो न्यूटन में रीडिंग आ गई। अब हमने करेक्टेड फैक्टर का मालूम करना है। करेक्टेड फैक्टर के लिए भी हमें जो ASTM में दिया हुआ है इसका स्पेसिमेन की हाइट के हिसाब से, जो आपकी स्पेसिमेन की हाइट होगी उस हिसाब से आपका फैक्टर लगेगा। जैसे मैंने आपको बताया था sixty five point one, sixty three point five पे कोई फैक्टर नहीं है, वन है, तो इससे ऊपर नीचे हाइट होगी तो आपका ये फैक्टर लगेगा। अब हमारे यहाँ पे फैक्टर लग रहा है point nine six, point nine three और पॉइंट नाइन सिक्स। अब आप लोड जो है इसको मल्टीप्लाई कर देंगे कोरिलेशन रेशो से, यानी ये लोड को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास करेक्टेड स्टेबिलिटी आ जाएगी। फ्लो की वही रीडिंग होगी जो आपको गेज में दिखेगी, वही फ्लो रीडिंग आप लिख लेंगे, इनका एवरेज ले लेंगे आप। अच्छा, रिक्वायरमेंट जो है स्टेबिलिटी की रिक्वायरमेंट जो है बाइंडर कोर्स के लिए 22 किलो न्यूटन है मिनिमम, और वेयरिंग कोर्स के लिए 10 किलो न्यूटन मिनिमम, और रिक्वायर्ड फ्लो जो है थ्री टू फाइव एम एम है बाइंडर कोर्स के लिए, और टू टू थ्री पॉइंट फाइव जो है वेयरिंग कोर्स के लिए होता है। सो गाइज आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, और वीडियो में कुछ भी बात समझ नहीं आई हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.